बिग बॉस के घर में लिया गया रुभीना और अभनव शुक्ला के प्यार का इंतहान आखेकार इस इंतहान में हुआ क्या और किस तरीके से इन दोनों ने कैसे जीता जनता कदर बताऊंगे इस वीडियो में नमस्कार मैं हुरुदम ठाकुर और आप देख रहे हैं बॉलिवड हैडलाइज मैं आपको बता दूँ कि कल बिग बॉस के घर में नॉमिनेशन टास्क चल रहा था इस नॉमिनेशन टास्क में दो लोगों को एक जगा बनाई थी उपर जाके वहां पर जाना था और वहां पर जाकर एक दूसरे से मास्क जो है वो छीनना था जिससे की वो नॉमिनेशन से बच जाए तो जिसके हाथ में मास्क रहता वो नॉमिनेट नहीं होता और जिसके हाथ में नहीं रहता वो नॉमिनेशन में चला जाता और रेड जोन में भी जाता अब इन जोडी के पीछ में पहुंचे और अभीन आप जाने है हैं कि दोनों को एक दूसरे के खिला था यहापर तो इन दोनोंने बड़े ही रिस्पेक्ट के साथ में प जा यहां पर दोनों ही एक दूसरे को समझाते हुए नजराए यहां पर रुबीना कहती है कि आप इस मास्क को रखिए अपने पास में क्योंकि आप मेरी स्ट्रेंथ है आप ही मेरा oxygen marks है और आप ही की वज़ा से मैं इस शो में आई हूँ तो अगर आप इस शो में रहेंगे मैं कुछ नहीं कर पाऊंगे और मैं नहीं रह पाऊंगे सेम चीज़ अब इनव शुकला भी कहते हैं अब इनव शुकला भी इस बात को कहते हैं कि क्या कहते हैं तुम बहुत strong हो और तुम मेरे बिना भी इस गेम को खेल सकती हो अच्छे से और मैं तुम्हें वापस से red zone में नहीं देखना चाहता हूँ इसलिए यह मास्क तुम रखो के, आपको उदातों कि जो इनकी पूरी प्रक्रियाँ चल रही थी इसे सब घरवाले देख रहे थे और सब घरवाले इस सीच को देखकर हर किसी ने जाना कि आकरकार, रुभीनव का क्या है प्यार वहला आपको बतातों कि इस प्यार से जंता के साथ साथ काम्या पंजाबी भी काफी साथ अट्राक्ट हुई हैं जी हां वहला आपको बतातों यहां पर कि उन्होंने इस शो के खत्म होने के कुछ दिर बाद ही ट्विटर पे ट्वीट करते हुए लिखा हैश्टेक तरीके से लोग सेट कर रहे हैं बिग बॉस के घर में हर कोई स्टीज की तारीफ जो है वह कर रहा है हर कोई पसंद कर रहा है और आपको बजा दू एड दी एंड रुबीना ने अभिनव को इस बात के लिए कंवेंस कर लिया कि वह ऑक्सिजेंट मांस जो है वह अपने पास रख लें और रुबीना वो चुकी है नॉमिनेटेड अब ऐसे में आप लोगों को कॉमेंट सेक्शन में बताना है कि आप दोनों को इनके प्यार का जोई इम्तिहान हुआ ये कैसा लगा साथ में आपके हिसाब से दोनों में से किसको नॉमिनेशन में जाना चाहिए था वे